नमस्कार दोस्तों आज में फिर हादिनों एक नए वीडियो के साथ आपके अपनी चैनल एस्टू जेमिनी तर कॉजमिंग हिलर में आज मैं बात करने बाला हूँ चेहरे पे कीन मुहासों को किस तरह से रटाए और इतना ही नहीं किसे भी तरह का दाग जो चेहरे में बहुत दिनों से रह गया हो वो बिलकुल नहीं जा रहा हो उन दागों को किस तरह से पर्मानिंट्ली हटाए लेकिन उससे पहले आप सबसे ये रिक्वेस्ट है कि जिन्होंने मेरे सेनल सब्सक्राइब नहीं किया है वो प्लीज प्लीज प्रीज सब्सक्राइब करें और पूरा वीडियो देखें सब्सक्राइब करते वक्त घंडी का बटन जरूर टिक करें जिससे में नए वीडियो की नोटिफिकेशन्स आपको जल से जल मिल पाए तो आज मैं बात करने वाला हूं दाग धबो को चेहरे से किस तरह से मिटाए और इतना ही नहीं साथ में कील मुहसे या चेचक के दालों को आपकी तवचा से किस तरह से मिटाए उसके लिए किंतिन सामग्रियों की आवशक्ता है और उन सामग्रियों को किस तरह से उप्योग मिलाएंगे ये देखते हैं तो चलिए शुरू करने दोस्तों आज जो मैं नुस्का बताने वाला हूं इसमें नारियल का तेल और कपूर का उप्योग करेंगे जिहां दोस्तों उसके लिए ये एक ऐसा नुस्का है जो आपके चेहरे में पिंपल कित निशान या पुराने कोई भी जले हुए के निशान, कटे हुए के निशान या खाओ के निशान में काफी कारगर है उसके लिए पहले दो चम्मच नारियल का तेल एक बॉल में डालेंगे उसमें चार कपूर के टुकड़े को अच्छी तरह से मेश करके उसमें डालेंगे जिस तरह से मैं डाल रहा हूं आप भी इस तरह से घर में उप्योग कर सकते हैं एक चम्मच में दो कपूर और दो चम्मच में चार कपूर का उप्योग कीजिए चाहें तो थोड़ा सा तेल और डाल सकते हैं और एक कॉटन बॉल से आप इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए और उन जगहों पे लगाएं जिन जगहों पे आपको काला निशान पढ़ गया हो काला धब्बा पढ़ गया हो या उन स्थानों पे जहां पे जल जाने के बाद काला स्पॉर्ट पढ़ जाता है उस जगहां पे लगाएं चेहरे पे बहुत ज़ादा पिंपल आ रहे हो या पिंपल ठीक होने के बाद जो निशान रह जाता है वो रह जाए तो उस जगहों पे इस रूई के कॉटन के गोले के साथ आप अप्लाई करें बिल्कुल इस तरह से सर्कूलर मोमेंट पे करीब एक हफ़ते तक आपको ये नुस्खा उप्योग करना है आप पाएंगे कि आपकी स्किन जो है वो बिल्कुल नैश्वल तरीके से दमकने लगेगी चमकने लगेगी जिन लोगों के चेहरे पे अक्सर पिंपल होता है वो भी ये नुस्खा उपयोग कर सकते हैं इससे पिंपल तो जाएगा ही साथ में उसका निशान भी चला जाएगा और चेचक के दाग जी हाँ दोस्तों जिनको चेचक होता है चेचक ठीक होने के बाद बहुत गहरे दाग रह जाते हैं चेचक के दाग पे भी आप ये नुस्खा अपलाई कर सकते हैं इससे आप पाएंगे कि आपके चेचक के निशान बिल्कुल ठीक हो जाएगे और इतना ही नहीं ये घरेलियू नुस्का आप बालों पे भी उप्योग कर सकते हैं इसके लिए ज़्यादा कुछ करना नहीं है बस तेल को हाथ में लेना है बिल्कुल अच्छे से अपने हथेली पे रगड़के और अपने बालों में लगा लेना है इससे बाल जणना, बाल पतले होना, गंजापन, रूशी होना इन सारे चीजों में इन सारे डिजीजों में ये नुस्खा काफी असरदार है और इतना ही नहीं, जो लोग दात, खाज, खुजली से परिशान हैं, वो भी दात, खाज, खुजली के उपर इस नुस्खे को अपलाई कर सकते हैं ये आपको सुभा और शाम लगाना है, लगभग एक हफ़ते तक आपको लगाना है, तो आप पाएंगे कि आपका स्किन डिजीज, कोई किसी भी तरह का स्किन डिजीज बिल्कुल ठीक हो जाएगा चाहे वो चहरे से रिलेटेड हो, पिंपल हो, जाईया हो, काले निशान हो, या दात, खाज, खुजली हो, या बालों से रिलेटेड कोई भी समस्या सब में ये नुस्खा काफी कारगर है दोस्तों दोस्तों इस तरह के वीडियो जिसमें हम अपने घर के घरेडू सामतियों से अच्छे से अच्छा उप्योग कर पाएं या उसका घरडू उप्चार के लिए उप्योग कर पाएं इनके उपर मैं अगले और बहुत सारे वीडियोज लाओंगा तो आपको ये मेरा वीडियो कैसा लगा जरूर जरूर कमेंट करें शेयर करें लाइक करें ताकि दूसरे में इसका फायदा उठा सकीए धन्यवाद